नमस्कार फ्रेंज मैं हूँ आपका मित्र आपका सखा आपका सखा कमल नंद्लालो और मैं आप सभी दर्शकों का हार दे कभी नंदन करता हूं वास्थो का सच में सब्सक्राइब करें शेर करें हमारे वीडियो यूट्यूब और फेस्बूक पर और साथी साथ में तक अप्ल तो चलिए सीधे आते हैं आज के वास्तू के विशय तो मित्रों आज का हमारा जो विशय है वह बहुत खास भी है और बहुत आम भी और आप इसे खुझ चैक कर सकते हैं कहीं आपका घर का में गेटेस रंग का तो नहीं हो सकती है बड़ी बजनामी है आज सही सुना आपने और सही काम खें आई इस बारे में बात करते हैं दीके बास्तू एक तरिके का विज्ञान है इसको अंग्रेजी में कहा जाता है जियो बायोलाजिक बास्तू विज्ञान हमें कुछ गाइड लाइंस देता है जिसके अनुसार अगर आपके घर में लोगों के बीच में अक्सर तनाव होता है अगर आपके घर में बीमारिया है अगर धन की परिशानी है तो अगर आपसी मतभेद है और तनाव का कारण है तो इसका मूलतह कारण हो सकता है आपके इर्द गिर्द की नेगेटिव और ऐसे में यह वास्तु दोश कहलाता है। जिस किसी भी स्थान पर अगर आपको परिशानी महसूस हो रही है तो समझ लीजी वो चीज आपके लिए ठीक नहीं है। सब्सक्राइब और सबसे में इंपर्टन चीज है जहां से उर्जा हमारे गर में घर में मुख्य को प्रश्ण है आपसे कहीं आपके घर का में डोर इस कलर का तो नहीं हो सकती है बड़ी बंदा आईये मैं सक्क्यों कह रहा हूं कि अब लोग छोटे घरों में रहने लगे हैं फ्लैट्स में रहने लगे हैं और अब एक जमाने में लोहे के दर्वाजे उता थे गराज उता था बहुत सारी चीज़ उता थी अब सिस्टम खतम होगे है थोड़ा सा लेकिन कुछ आज भी छोटे शवरों में अत्यादिक बादा तो नहीं है अगर ऐसा है मित्र तो यह समझ लिजेगा बदनामी पक्की है घर का में एंट्रेंस गेट अगर काले रंग का होता है तो बड़ी दिक्कत है वास्तू शास्त्रे कहता है और यह वास्तू गाइडलाइन्स कहती है कि घर के मुखिया को बड़ा कश्ट होत है बदनामी भी होती है दोखे भी मिलते हैं और आप शब्द सुनने पड़ते हैं दुनिया से या आप कंक्लूड करके देख लिजेगा जब भी किसी भी व्यक्ति के घर का में एंट्रेंस गेट अकर काला होगा या उसके घर में काले रंग का चैनल गेटी हुआ भार जो से दिख्कत आती है एक बात को ध्यान में रखिए इसे किसी भी तौर के से बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होना है कारण क्या है कि आपका में डीटी है जिसकी जिस पर सारी एनर्जी टिकी बी अंदर आने वाली सारी एनर्जी इसी पर टिकी और ऐसे में इसे काला बिलकुल नहीं होना चाहिए डार्केस्ट ब्राउन बिलकुल नहीं होना चाहिए अन्य था आप बदिनामी का शिकार हो जाते हैं आपकी समाज एक छवी विगड़ जाती है ऐसे में विशेश तोर से आपको बताना चाहूंगा कि अगर ऐसी परिस्तिती है और किसी भी कारण से आप उस गेट को चेंज नहीं कराहा रहा हैं जिसे कुछ लोगों केः घ्रों में लोही का गेट है कुछ आर्थिक समस्य के कारण उसको चेंज नहीं कराबा रहे तो एक विशेश उपाय जरूर किजिए है वह क्या कीजिए कि आप औरेंज पेंड से दरवाजे के आगे और पी कि का स्वास्तिक के नीचे नौ बिन्दिया मना दें थ्री थ्री और थ्री नौ बिन्दिया आगे भी और पीछे भी और विशेश रूप से घर से इस नेगटिव औरा को दूर करने के लिए विशेश रूप से एक जरूर काम करें वो यह कि यहां पर गेट के बाहर के तरफ ए उन्हें चमीली के तेल और सिंदूर का चोला ज़रूर चड़ा है और निया मित रूप से दीपक ज़रूर करें उनका तो यह जो बदनामी का दोश है यह काफिया तक खत्म हो जाएगा तो मित्रों आज के लिए वस इतना ही कलाप से फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहे हैं सो तक अपर अपने मित्र अपने सका अपने फ्रेंड कमल नंदलाल को इस उमीद के साथ इजास्थ दीजिए कि आपका आने वाला कलाप से कुछ बहतर हो शुब हो तब तक के लिए नमस्कार नमस्षिवाए